अगली बड़ी खबर बिलवडा से आ रही है जहां डी मार्ट में आग की सूचना से मचा हड़कंप आज सुबर सुबर जब डी मार्ट खुला उससे कुछ समय बाद ही अचानक सुन्नी में आया कि आग लग गई आग का साइरन भी बजा ग्राकों से भरे डी मार्ट में ये सुनते ही एक दम हड़कप मंच गया आनन फानन में पुलिस फायर बिग्रेट को सूचना दी वहां अंदर फसे लोगों को निकाला भी गया इसके बाद पता चला कि यहां कोई आग नहीं लगी बलकि प्रसाशन द्वारा मोग ड्रिल की गई है तब जाकर वहां आये अधिकारियों ने राहत की सांस ली इस मोग ड्रिल में सबसे पहले सुभाश नकर थाना प्रभारी, शीराज गुजर तो सबसे अंत में 108 एंबूलेंस मोग की पर पहुँची मोग ड्रिल के दोरान कलेक्टर नमीत मेता, पुलिस अधिकारी राजन दुश्यंत, SDM प्रसासन रतन कुमार, ASP विमल कुमार, सभापती राकेश पाटक, डीमार्ट मैनेजर अभिशेत तिरपुडे, UIT वे नगर परश्यत के अधिकारी सिक्त, NDRF, फायर विरेट वे डीमार्ट के सुरुक्षा अधिकारी मौजूद रहे जिला करेक्टर नमीत मेता ने बताया कि मौकडिल में सभी एजेंसियों के पास टाइम बहुत कम था, फिर भी सभी समय पर पहुँचे, उन्होंने कहा कि आगे भी इस तरह की और मौकडिल की जाएगी पुलिस अधिक्षक राजन दुश्यंत ने भी मौकडिल में सभी का रेस्पोंस अच्छा बताया, आसपास के लोगों ने जब पुलिस वे सभी एजेंसियों का जापता देखा, तब चिंती थे, परंतु जो ही मौकडिल का पता चला, तब सभी ने राहत की सांस ली देखी बिलोडा से नवबार समाचार समादाता लोकिष्तिवारी की विशेश रिपोर्ट सिस्टम भी पाया गया, एम्बूलन्स टाइम पर आगई, फायर बिगेश आगया, तो ओवराल टीम जो इसका करने का परपस ही है कि कहींगर आज लगी बड़ी, तो पूरे सिस्टम का जो रिस्पॉंस टाइम है, वो कितना है, रेस्क्व आपरेशन कितनी फास्ट शुरू लाइन्स है, तो उन सब पर ये कावरी को किया जाता लएगा, आज इस उखारिया सरकेल पर, इमार्ट पर, इंटरनल सिक्योरिटी के तहप, एक मौगडिल आयजित की गई थी, इस मौगडिल का मुख्य उद्देश सभी डपार्टमेंट्स जो शुरक्षा से संबंदित है नागरिक शुरक से संब्सदित हैं, उन सब के बीच में कॉडिनेशन, उन सब का रеспॉंस, उन सब के तैयारी को जांचना है, यहाँ जितनी भी टीम्स, जितने भी विभागों ने इसमें एस्सा लिया है, उन सब क्या प्यारी थी, उनके क्या स्थितित है, वो किसी भी रस् कौन्स टाइम देखने चाहे उनके त्यारी देखने चाहे उनके एक्विप्मेंट्स के त्यारी देखने सभी पूंते संतोष पर